कस्तूरी म्रिग एशिया में मिलने वाले जीव वैज्यानिक कुल का एक मात्र वंश है कस्तूरी म्रिग देखने में हिरन जैसे दिखते हैं और इन्हें हिरन ही समझा जाता है लेकिन विज्ञान दृष्टी से ये हिरनों के वंश का भाग नहीं है कस्तूरी म्रिगों में असली हिरणों की भांति सींग नहीं होते और इनमें कस्तूरी ग्रंथी होती है जो हिरणों में नहीं होती कस्तूरी नाम मोलता एक ऐसे पदार्थ को दिया जाता है जिसमें एक दीक्ष्न गंध होती है और जो नरकस्तूरी म्रिक के पीछे गुदा क्शेत्र में स्थिर्फ एक ग्रंति से प्राप्त होती है इस पदार्थ को प्राचीन काल से इत्र के लिए एक लोगप्रियर आसाइनिक पदार्थ के रूप में इस्तिमाल किया जाता रहा है और दुनिया भर के सबसे महेंगे पशु उत्पादों में से एक है ये खुद उस खुश्बू की तलाश में इधर-उधर भटकता रहता है पर ये खुश्बू कहां से आती है? म्रिक को ये कभी पता नहीं चलता और वो इसकी खोज सारी जिंदगी करता रहता है